सबसे मशहूर सुपरस्टार मधुमक्खियों से लिपटी रही और चूं तक नहीं की उन्होंने। खतरनाक इरादे मधुमक्खियों के थे या एक्ट्रेस के थे, बात करेंगे इस वीडियो में। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से कर लीजिए। मैं हूं आपके होस्ट और दोस्त सरिता। एक मधुमक्खी अगर मेरे कमरे में आ जाती है तो मैं परेशान हो जाती हूँ जब तक कि मैं उसको घर से बाहर खिड़की से भगा ना दूँ, लाइट चालू करके और कैसे कैसे, क्योंकि मधुमक्खी का डंक जो होता है वो कैसा होता है, जिसको भी एक बार मधुमक्खी ने काटा है वो बराबर से समझ सकता है कि मधुमक्खी का डंक कैसा होता है। खतरों के खिलाड़ी में इतनी सारी चीज़ें आती, मधुमक्खियाँ नहीं होती हैं क्योंकि उनका जो डंक होता है वो बहुत डेंजरस होता है। अब एक इतनी बड़ी सुपरस्टार AngelinaJoli की मैं बात कर रही हूँ, उन्होंने मधुमक्खियों के साथ लंबा वक्त बिताया और उसके बावजूद जो है उनके चेहरे पे कोई शिकन नहीं थी, खरोंच नहीं थी। ये देखिए, ये है अंजेला, AngelinaJoli. एक सेकेंड, इनका फेस, हाँ। और अब मैं आपको वो video दिखाती हूँ। ये देखिए, ये देखिए, ये लाइव video है। वो खड़ी हुई हैं और इतनी मधुमक्खियाँ हैं, ये देख लीजिए। और 18 मिनट तक वो ऐसी खड़ी रही। उनको दरअसल मधुमक्खियों के पालन के व्यवसाय को बढ़ावा देने के लिए एक शूट करना था और उसके लिए उन्होंने ये किया। कौन सी तकनीक का इस्तेमाल किया गया, मधुमक्खियों को कैसे पता चला कि भाई शूट है, मधुमक्खियों की क्या कोई ट्रेनिंग होती है, बात करते हैं हम। तो ये एक शूट था जिसमें आ, उनको ये दिखाना था कि भाई मधु बी मधुमक्खी पालन व्यवसाय को बढ़ावा देना था। आ, इस पहल को प्रोत्साहित करने के लिए एंजेलिना का ये एक ऐसा, ऐसा पोस्टर लेना था जिसमें फुल्ली कवर्ड हो मधुमक्खियों से। तो इन लोगों ने एक ऐसी टेक्निक को इस्तेमाल किया, मैं आपको बताती हूँ। ये टेक्निक ऐसी है कि उन्होंने इटालियन मधुमक्खियों को शूट के लिए लाया और पूरे शूट के दौरान सब लोग शांत थे। एंजेलिना को और एक स्पेशल फोटोग्राफर भी उन्होंने बुलाया था। एंजेलिना को छोड़कर सभी को शूट के समय प्रोटेक्टिव सूट पहना था, बाकी सब लोगों ने प्रोटेक्टिव सूट पहना था क्योंकि एंजेलिना ने ऑफ शोल्डर पहना हुआ था। शूटिंग एरिया को बिल्कुल शांत और अंधेरा रखना था ताकि मधुमक्खियां शांत रहें। जैसे ही लाइट ज़्यादा ऑन होती तो मधुमक्खियां भिनभिनाने लगती हैं। मैंने एंजेलिना के शरीर के उन हिस्सों पर पैराफिन लगाया जहां मधुमक्खियों को आकर्षित करना था। पैराफिन पर मधुमक्खियां आकर्षित होती हैं और झुंड ना बनाने के लिए भी आकर्षित होती हैं। हमने एंजेलिना के कमर के पास भी बहुत सारी मधुमक्खियों को एक बोर्ड में रखा और एंजेलिना एकदम स्थिर थी, मधुमक्खियों से लिपटी हुई 18 मिनट तक बिना किसी भी एक भी डंक के, एक भी डंक जो है मधुमक्खियों का नहीं हुआ। और इस तरह से यूनेस्को और तमाम लोग जो समाज सेवा के काम में लगे हुए हैं, उन तमाम कामों से जुड़ी AngelinaJoli ने एक और दिलचस्प और बहुत ही खतरनाक स्टंट किया। आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? वैसे मधुमक्खी के डंक की याद आई कि नहीं आप लोगों को? ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में।